हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel jobs in shorts पे। हर रोज की तरह आज मैं फिर से आपके लिए एक नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर आया हूं दोस्तों, जो कि हमारे पास निकल कर आई है Gauhati High Court की तरफ से। जी हां दोस्तों, ये जॉब vacancy है Gauhati High Court recruitment दो हज़ार तेईस, जिसे कि एक सौ इकतालीस कोर्ट मैनेजर और Stenographer पोस्ट के लिए जारी किया गया है। सैलरी की बात की जाए तो ये आपको चौदह हज़ार रुपये से लेकर एक लाख दस हज़ार रुपये पर मंथ तक की मिल जाएगी, जबकि जॉब लोकेशन आपका गुवाहाटी आसाम होगा। वहीं अगर बात कर लेते हैं इस फॉर्म का आवेदन करने के लिए अप्लाई मोड क्या रखा गया है, तो इसे कंप्लीटली ऑनलाइन रखा गया है दोस्तों। तो आइए बिना देर के इस जॉब vacancy के बारे में डिटेल में जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम हर रोज आपके लिए नई नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर आते ही रहते हैं। साथ ही इस वीडियो को पूरा देखिए और लाइक और शेयर करना ना भूलें। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों पोस्ट वाइज vacancy डिटेल्स की। तो कोर्ट मैनेजर के लिए ग्यारह vacancy है, Stenographer ग्रेड वन के लिए चौंतीस vacancy है, जबकि Stenographer ग्रेड टू के लिए छियानवे vacancy है। अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो जिन कैंडिडेट्स ने I T I, diploma, class twelfth, degree, graduation या मास्टर्स डिग्री कर रखा है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से, वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर पोस्ट वाइज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो कोर्ट मैनेजर पोस्ट के लिए आपका डिग्री या मास्टर्स डिग्री क्या होना जरूरी है। वहीं Stenographer ग्रेड वन के लिए आपका I T I, diploma या ग्रेजुएशन क्या होना जरूरी है। अगर बात कर लेते हैं Stenographer ग्रेड टू की, तो इसके लिए जिन कैंडिडेट्स ने I T I, diploma और ट्वेल्थ कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं अगर बात कर लेते हैं पोस्ट वाइज सैलरी डिटेल्स की, तो कोर्ट मैनेजर पोस्ट के लिए आपको मिल जाएगी तीस हज़ार रुपये से लेकर एक लाख दस हज़ार रुपये पर मंथ तक की सैलरी। वहीं Stenographer ग्रेड वन के लिए आपको मिल जाएगी बाईस हज़ार रुपये से लेकर संतानवे हज़ार रुपये पर मंथ तक की सैलरी। Stenographer ग्रेड टू के लिए आपको मिल जाएगी चौदह हज़ार रुपये से लेकर साठ हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ तक की सैलरी। वहीं अगर बात कर लेते हैं एज लिमिट यानी आयु सीमा की, तो जिन कैंडिडेट्स की आयु पच्चीस वर्ष से लेकर चालीस वर्ष तक है, छह मार्च दो हज़ार तेईस से पहले तक वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं अगर पोस्ट वाइज आयु सीमा की बात करें तो कोर्ट मैनेजर के लिए जिन कैंडिडेट्स की आयु पच्चीस से लेकर अड़तीस वर्ष तक है वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं Stenographer ग्रेड वन और ग्रेड टू के लिए जिन कैंडिडेट्स की आयु चालीस वर्ष या उससे कम है वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर एज रिलैक्सेशन की बात करें तो ओ बी सी और एम ओ बी सी candidates को तीन साल तक का, S C S T candidates को पाँच साल तक का, जबकि पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स को दस साल तक का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। एप्लीकेशन फी की बात करें तो कोर्ट मैनेजर पोस्ट के लिए जनरल कैंडिडेट्स को देना होगा पाँच सौ रुपये, जबकि S C S T candidates को देना होगा दो सौ पचास रुपये। मोड ऑफ पेमेंट ऑनलाइन ही होगा। अगर वहीं बात कर लेते हैं Stenographer पोस्ट की, तो इसके लिए जनरल कैंडिडेट्स को देना होगा तीन सौ रुपये, वहीं S C S T candidates को देना होगा एक सौ पचास रुपये। यहाँ भी मोड ऑफ पेमेंट ऑनलाइन ही होगा दोस्तों। अगर बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की, तो ये written test, voice test, physical fitness test और इंटरव्यू पे ही बेस्ड होगा। और अगर अंत में बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो इस फॉर्म को भरने की प्रक्रिया अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार तेईस से स्टार्ट होगी, जो कि पंद्रह मार्च दो हज़ार तेईस तक चलेगी। अगर वहीं बात कर लेते हैं last date of payment of application fee क्या रखी गई है, तो ये अट्ठारह मार्च दो हज़ार तेईस रखी गई है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस शॉर्ट वीडियो में आपको इस vacancy से रिलेटेड सारी जानकारी अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है या फिर कोई क्वेश्चन है तो उसे आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। साथ ही एक और इंपॉर्टेंट बात बता दूं दोस्तों, इस vacancy से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं वो सारे आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस पर क्लिक करके आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हो और अपने फॉर्म के लिए आवेदन करना भी स्टार्ट कर सकते हो। तो फिर मिलता हूँ दोस्तों एक नए वीडियो में एक नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर। जय हिंद।